Thank you. So good evening to all. आज मौका है जहाँ इनरेम ने सब लोगों को इकट्ठा किया और ये बहुत बड़ी अपॉर्चुनिटी। सो मैं piramal foundation की वाटर रिलेटेड जर्नी के बारे में थोड़ा बता देता हूँ। So we started as a Sarvajal in 2009। हमने आईओटी बेस्ड रियल टाइम जो प्यूरिफिकेशन यूनिट जो इंस्टॉल किए, उसके तहत हम लोग गांव में सेफ ड्रिंकिंग वाटर प्रोवाइड कर रहे थे। और there is a purification technology which is called RO। तो वो हमने जर्नी 2020 तक कंटिन्यू रखा। Then जब jaljeevanmission आया, we realise कि आरओ है वो आ, कुछ पानी को वेस्ट करता है और उसका जो वेस्ट निकलता है वो आ, और पानी को ख़राब करता है। Then हमने हमारा विजन थोड़ा चेंज किया and we are moving towards climate sustainability. तो हम लोगों का फील्ड के दौरान काफ़ी अनुभव रहा है अलग-अलग लेवल पे। हमारा नॉर्मली जो फोकस है वो कैपेसिटी बिल्डिंग है। हमने एफ टी के टेस्टिंग के लिए ट्रेनिंग्स करी है, जे एंड के में हमने केमिस्ट की ट्रेनिंग करी है। सो अगर हम बात करते हैं कि water quality, जिसमें तीन अलग-अलग एंगल हैं। एक है कि हम कैसे डायग्नोसिस करते हैं कि पानी पीने लायक या नहीं है, जिसको हम टेस्टिंग कहते हैं। और हम अलग-अलग तरीकों से, जैसे एफ टी के से हम प्राइमरी टेस्टिंग करते हैं। जब लेबोरेटरी में भेजते हैं तो उसका डिटेल डायग्नोसिस होता है जिसमें 16 या 17 पैरामीटर के ऊपर होता है। और थर्ड होता है जो डीपली डायग्नोसिस, जिसमें कुछ 100 प्लस पैरामीटर होते हैं जिसके ऊपर पानी को जांचा जाता है। Now challenge is कि हमने जो प्राइमरी डायग्नोसिस किया है एफ टी के से, और वो हम महीने में एक आध बार करते हैं, ठीक है, is it sufficient? तो वो एक सोचने की बात है। तो नॉर्मली ये एक ऐसा सॉल्यूशन नहीं है जो हर जगह पे सिमिलरली अप्लाई होगा। हर जगह पे एक अलग प्रोसेस होनी ज़रूरी है, because कि जहाँ इंडस्ट्री या जहाँ पे इंडस्ट्री का पूरा हब है, उसके आसपास के जो सोर्सेस है उसकी कंटामिनेशन की चांसेस और ज़्यादा होते हैं। नॉर्मल जहाँ पे रिवर या तालाब के पानी है वहाँ पे कम रहते हैं। जब हम ग्राउंड वाटर को एक्सट्रैक्ट कर रहे हैं तो वो जो चेंजेस है या वेरिएशन है वो बहुत कम मात्रा में होता है। तो इसके ऊपर भी सोचने की ज़रूरत है।
तो हमारे जो फील्ड के अनुभव रहे हैं, फील्ड के अनुभव के आधार पे हम लोगों ने तीन स्टेट में काम किया है। एक है Jharkhand, Maharashtra and J and K. Jharkhand में एक कैडर है जिसको jal सहिया कहते हैं, और jal सहिया कैडर के पास रिस्पॉन्सिबिलिटी है water quality टेस्टिंग की और वी डब्ल्यू एस सी की फंड मैनेजमेंट की। दैट्स वाई वो कैडर के पास स्टेट की तरफ से एक, अ, लिखित में अपॉर्चुनिटी को वहाँ पे असाइन किया गया है और उनके इंसेंटिव प्लान जो हैं वो क्लियर हैं। दैट्स वाई पिछले साल का अगर मैं देखूँ तो 92% विलेज का एफ टी के टेस्टिंग jal सहिया ने किया है। That is the great number, right. बाकी स्टेट में कैसे प्लान है मतलब उतना मुझे उस बारे में आइडिया नहीं है, बट महाराष्ट्र में सिमिलर सिचुएशन नहीं है जो jal सहिया वाला जो मैंने बताया। बट महाराष्ट्र में एक जो अच्छी बात है, जिन्होंने water quality इंश्योर एश्योरिटी के लिए ऊपर काम किया है, सिंगल विलेज स्कीम के विलेज पे उन्होंने इलेक्ट्रोक्लोरिनेशन के प्रोजेक्ट लगाए। तो जो भी पानी गांव में सप्लाई होगा वो क्लोरिनेटेड वाटर होगा, जिसकी वजह से पैथोजेनिक जो साइड इफेक्ट है वो नहीं होंगे। तो 8,500 इंस्टॉलेशन महाराष्ट्र ने इंश्योर किए हैं। जे एंड के में जब हमारा विजिट हुआ तो वहाँ पे एक अलग एंगल है, जहाँ पे स्प्रिंग रिजनेशन शायद आप लोगों ने सुना होगा, जो पहाड़ी एरिया में स्प्रिंग होते हैं उनको कैसे जीवित रखा जाए कि वो पानी जो है वो अच्छी मात्रा में वो क्वालिटी वाटर होता है, जिसको वो जीवित रखने के लिए अनेक प्रयास कर रहे हैं। ठीक है, तीन स्टेट के हमारे तीन अलग-अलग अनुभव हैं। ठीक है, नाउ अभी हम चैलेंजेस की बात करें तो जब water quality टेस्टिंग की बात है, सबसे पहले होता है सैम्पलिंग। वो पूरी प्रोसेस में पहले सैम्पलिंग होता है, उसका टैगिंग, फिर वो लैब तक सप्लाई होता है, लैब के अंदर टेस्टिंग होता है। इन सारी प्रोसेस में वाटर बॉटल का उपयोग कैसा हुआ है, दैट इज इम्पोर्टेंट पार्ट। किसी ने अगर कोई भी सोर्स वाली बॉटल को यूज़ कर लिया है, रिजल्ट विल बी रॉन्ग। तो एक इम्पोर्टेंट है कि वो सैम्पलिंग के लिए बॉटल जो यूज हो रहा है वो क्वालिटी का कोई ना कोई एसओपी होना चाहिए। सेकेंड थिंग कि जो टीओटी है, वाटर सैंपल कलेक्शन से लेके जो टेस्टिंग होगा, वो टीओटी का मैनेज होना बहुत ज़रूरी है, बिकॉज, आ, जो हमारा अनुभव है, वाटर लैब में काफ़ी मात्रा में सैंपल आते हैं और केमिस्ट एक इंसान है जो अपनी एक क्षमता के आधार पे काम करता है।
तो वो शायद उस टाइम पे नहीं कर पाता है। दैट्स वाई वहाँ पे चांसेस रहते हैं कि बैक्टीरियल एनालिसिस में कुछ गलत हो सकता है। तो वो कैसे मिटिगेट किया जाए, उसको कैसे अलग अलग लेबोरेटरी में डिस्ट्रीब्यूट किया जाए, तो वो एक प्लानिंग भी होनी ज़रूरी है, या ऑनलाइन पोर्टल पे वो नंबर्स भी होने ज़रूरी है कि कितने सैंपल आए हुए हैं, कितने टाइम तक वो कंप्लीट हो जाएंगे, कब तक वो एनालिसिस हो जाएंगे, उसका एक मेजरमेंट लाइव होना ज़रूरी है ताकि वो ट्रैक कर सके। तो ये हैं जो चैलेंजेस हमारी वाटर टेस्टिंग के ऊपर। सेकंड, हम सुबह से सुन रहे हैं कि जो water quality है, जो हम पानी यूज़ कर रहे हैं या हमारे घर पे जो पानी आ रहा है, that is a water contaminated water है, जहाँ पे फ्लोराइड है, आर्सेनिक है और मल्टीपल पैरामीटर पे वो रॉन्ग होता है। आजकल यूरेनियम का भी हम लोगों ने सुना है। तो अगर पिछले दस साल में अगर देखें हम, तो जो आर्सेनिक और फ्लोराइड का जो कंटामिनेशन एरिया था, नंबर ऑफ डिस्ट्रिक्ट या नंबर ऑफ विलेज, वो शायद मोर देन डबल हो गए। वो मतलब सोर्सेस उतने ज़्यादा कंटामिनेट हुए हैं। ग्राउंड वाटर का जो स्तर है वो पिछले दस सालों में अराउंड सेवेंटी फाइव परसेंट नीचे गया है, ठीक है। तो रीज़न समझ में आता है, मतलब हमें ये दिखता है कि हम लोग ज़्यादा से ज़्यादा पानी एक्सट्रैक्ट कर रहे हैं, जिसकी वजह से चैलेंजेस हैं। तो हम वाटर सस्टेनेबिलिटी, हम ये बोलते हैं कि आत्मनिर्भर, तो आत्मनिर्भर गांव कैसे बनाया जाए, जो आज से शायद सौ साल पहले हम लोग देखते थे, ये पाइपलाइन के नेटवर्क नहीं थे, सब लोग अपने गांव के तालाबों पे को पर डिपेंड थे, राइट। तो वैसा ही हमारा एक अनुभव है गुजरात में, द्वारका करके एक जगह है जहाँ पे मैंने विजिट किया हुआ है। हर घर के नीचे एक स्टोरेज टैंक बना हुआ है और वो स्टोरेज टैंक से वो लोग पीने का और जो रसोई का पानी है पूरे साल के लिए यूज़ करते हैं। उनको कहीं पे भी ना बोर की ज़रूरत है और ना किसी ऐसे ट्रीटमेंट की ज़रूरत है। सो वो एक अच्छा तरीका है जहाँ पे जो पीने के लिए पानी चाहिए वो हम स्टोरेज कर ले, जो कैच the rain वाली जो प्रोजेक्ट है उसके तहत, और बाकी का जो है वो हम किसी भी सोर्स का यूज़ करेंगे तो वो कंटामिनेशन और जो हेल्थ के इश्यू है उसको हम मिटिगेट कर सकते हैं, ठीक है। तो ऐसे काफ़ी सारे अनुभव हैं, बट समय की सीमा है जिसकी वजह से हम अभी यहाँ पे विराम देते हैं। Thank you, thank you so much.